हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। और सारा काम कर लिया था और बजे हुए हैं पौने दस का टाइम हो रहा है। सब कुछ काम कर लिया था और बेटी सो गई थी। और अभी मैं कर रही हूँ आज किचन की डीप क्लीनिंग, क्योंकि वैसे तो किचन की सफाई रोज़ होती है, लेकिन क्या होता है ऊपर की जो अलमीरा वगैरह होती है वो दस से पंद्रह दिन में एक बार ही साफ़ करते हैं। और जो स्लैब पर वैसे तो सफाई स्लैब की रोज़ होती है, लेकिन जो टाइल्स वगैरह होती हैं उन पर इतनी अच्छे से नहीं होती। अभी मैं गर्म पानी से और सर्फ डालकर कर रही हूँ इनको, आप देख सकते हैं कितनी चमक आ चुकी है। तो यहाँ पर मैंने एक कॉटन का कपड़ा ले रखा है और उसमें सर्फ के पानी से एक बार अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ, दोबारा साफ़ पानी के कपड़े से इसे साफ़ कर लूँगी। आप देख सकते हैं टाइल बिल्कुल ऐसी हो जाती हैं जो हबी की हबी लगाई हैं, किसी प्रकार के दाग धब्बे नहीं रहते इस पर। वैसे हम रेगुलर से पूछते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत निशान रह जाते हैं, जैसे पानी के से निशान लगे रह जाते हैं, बट ये अब बिल्कुल कांच की तरह चमक रही हैं, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं स्लैब की सफाई कर रही हूँ, आप देख सकते हैं सारे सामान को मैंने उठा लिया था। उसके बाद स्लैब की सफाई करेंगे और फिर इस सामान को जो रखा हुआ था इसको अपनी अपनी जगह पर रख देंगे और एडजस्ट कर देंगे और फिर दूसरी स्लैब की सफाई करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर देखने को मिलेगी, विलेज से रिलेटेड व्लॉग और विलेज लाइफस्टाइल आप देख सकते हैं। मेरी किचन बिल्कुल सिंपल सी है, बट इसे ही साफ़ सुथरा रखना चाहिए, सामान को एडजस्ट करके, तो यही सही है। इस किचन में न तो सिंक की सुविधा है, न आरओ वगैरह किसी प्रकार की कुछ भी सुविधा नहीं, देसी किचन होती है वैसी ही है। बस स्लैब वगैरह अच्छे से बनाई हुई है, मेंटेन की हुई है और इसे ही हम साफ़ सुथरा रख सकते हैं। तो एक स्लैब को साफ़ करने के बाद मैं दूसरी स्लैब को साफ़ कर रही थी। एक स्लैब पर अक्सर गैस रखी हुई होती है, लेकिन अभी फ़िलहाल नीचे बैठकर खाना बनाते हैं तो नीचे रखी हुई है, साफ़ वगैरह कर कर ऊपर रख देते हैं। खाना बनाते हैं तब नीचे रखी होती है, अदरवाइज़ सब्जी वगैरह बनाते हैं तो ऊपर ही बनाते हैं, दूध वगैरह गर्म करना, सब्जी वगैरह। तो क्योंकि जॉइंट फैमिली है तो खाना बहुत सारा बनता है, तो खड़े खड़े नहीं बन पाता इतना, एक घंटा लग जाता है खाना बनने में, तो खड़े खड़े नहीं बन पाता, तो बैठकर ही खाना बनाते हैं। मैं तो कभी कभार खड़े होकर बना लेती हूँ, लेकिन दीदी हमेशा ही बैठकर बनाती है। तो यहाँ पर सारे सामान को मैंने अलग कर दिया था, जैसे एक में दही था, सब्जी थी, कुकर वगैरह को खाली करके वॉश करके लेकर आ गई थी सारे बर्तनों को। और ये थोड़े थोड़ी चीज़ बची हुई थी उनको मैंने कटोरी में डाल कर रख दिया था, दोपहर में कोई खाना खाएगा तो खा लेगा। बस ये हॉटपॉट है, इसमें हम खाना डालते हैं। ऊपर साइड में चम्मच वगैरह लगाने के लिए स्टैंड लगा रखा है तो उसको भी मैंने अच्छे से पूछ दिया था क्योंकि चिकना वगैरह हो जाता है। जब यहाँ से हम चम्मच, चाकू वगैरह यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे हाथ लगते हैं तो उसके निशान इस पर रह जाते हैं। वैसे तो पूछते रहते हैं फिर भी कहीं ना कहीं रह जाते हैं। तो ऊपर की जो अलमीरा होती है वैसे मैं रेगुलर से एक कपड़ा मार देती हूँ, लेकिन जैसे डोलची वगैरह होती हैं, डब्बे वगैरह होते हैं तो उनको रो, रोज़ाना नहीं पूछ सकती, इतना टाइम नहीं रहता। जो स्लैब पर ये पेपर बिछा रखा है इसको तो मैं रेगुलर से पूछती हूँ क्योंकि इस पर चिक्कट जम जाती है, छोक वगैरह लगाते हैं तो। और अभी देखना आप इस पर कितनी ज़्यादा चिक्कट रोज़ पूछते हैं तब भी इस पर बहुत सारी चिक्कट आ जाती है। लेकिन डोलची वगैरह को मैंने अच्छे से पूछ दिया है, हाथ वगैरह लग जाते हैं, घी वगैरह निकालते हैं तो चिकने हाथ लग जाते हैं जो कि देखने में फिर अच्छे नहीं लगते। तो सात दिन में कभी भी टाइम मिलता है तभी कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा चिकट है और ये गर्म पानी का कपड़ा है तो जल्दी से उतर जाता है चिकट, अदरवाइज़ ठंडे पानी से इतनी जल्दी नहीं उतरता। तो ये सारी चीज़ों को मैंने पोंछ कर उसको वहीं पर जहाँ पर रखे हुए थे सामान को रख दिया है। उस साइड, दूसरी साइड भी जो मसालों के डब्बे हैं वो भी थोड़े से ख़राब हो रहे थे, मैं उनको भी पूछ लेती हूँ, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये चीनी चाय पत्ती जो स्टील के डब्बे हैं इनमें चीनी चाय पत्ती, गरम मसाला और धनिया पाउडर वगैरह डाल रखा है। और जो प्लास्टिक के हैं उनमें सभी में अलग अलग चीज़ें डली हुई हैं, हल्दी, नमक, मिर्च, लाल मिर्च, साबुत मिर्च, दाल वगैरह, नमक वगैरह, काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो सारी चीज़ें अलग अलग डब्बों में डाल रखी हैं। ज़्यादातर आपको दिखाई दे रहे होंगे बॉर्नवीटा और कॉम्प्लान के डब्बे हैं, कॉम्प्लान के ही हैं मोस्ट ऑफ डब्बे। और इधर ये स्टील के हैं और एक साइड में प्लास्टिक के हैं, इनमें हल्दी और मिर्च आती है इस तरह के डब्बों में, तो वो रखे हुए हैं। और ये कुछ हैं चाट मसाला, ये कैंटीन से आते हैं, वाइट वाइट कलर के चाट मसाला और सेंधा नमक, इमली, इलायची वगैरह वैसे डब्बे में डाल कर रख रखी है। तो ये नहीं है कि हम कोई ख़रीद कर लेकर आए थे डब्बे, जो भी डब्बे आते हैं उनको ही साफ़ सुथरा करके इनमें चीज़ डाल कर रख देते हैं। और अक्सर गांव में ऐसा ही होता है, जो भी डब्बे आते हैं अचार वगैरह के डब्बे, उन्हें वॉश करके उन्हीं में सामान डाल लेते हैं। आपके भी ऐसा ही होता होगा, कमेंट में ज़रूर बताना किन किन के घर में ऐसा होता है। और साइड में बड़ा डब्बा दिखाई दे रहा है, बॉर्नवीटा डाल रखा है उसमें, उसमें प्रोटीन आया था। और बस तो ऊपर की सारी सफाई हो चुकी थी। अब मैं नीचे आ गई, पहले नीचे गैस को साफ़ कर लेती हूँ अच्छे से और फिर ऊपर रख देंगे इस गैस को। तो एक बार गीले कपड़े से और फिर सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे। मैं पोछा नहीं यूज करती गैस पे, स्लैब पे पोछा यूज नहीं करती क्योंकि पोछा पूरे घर में सभी जगह लगता है, तो मैं यहाँ पर पोछा यूज नहीं करती। यहाँ पर केवल कॉटन का कपड़ा ही यूज करती हूँ। एक गीले कपड़े से पोंछते हैं, फिर सूखे कपड़े से पोंछते हैं और नीचे पोछा यूज करते हैं किचन में।
तो यहाँ पर एक बार गीले कपड़े से पोंछ लिया था, अब सूखे कपड़े से पोंछने के बाद बस इनके बर्नर को साफ़ कर लेंगे और फिर इसको ऊपर रख दूँगी। गैस पर भी बहुत सारा मतलब कुछ जैसे आटा वगैरह बिखर जाता है। वैसे तो शाम के खाना बनाने के बाद भी इसकी सफाई की जाती है और सुबह बस एक बार पोंछ दिया जाता है सूखे कपड़े से, उसके बाद गीले कपड़े से नहीं पोंछा जाता। शाम को बिल्कुल क्लीन कर कर सोते हैं, लेकिन फिर से इतना ही हो जाता है, कभी दूध गर्म होता है, कभी चाय बनती है, तो कभी ना कभी कुछ ना कुछ बिखर जाता है, तो फिर से यही हो जाता है। अगर सिंक हो तो उसी टाइम गीले कपड़े से पोंछ दे तो इतना ज़्यादा नहीं ख़राब होता, लेकिन सिंक नहीं है फिर बाहर से कपड़ा पोंछ करके लेकर आना पड़ता है। तो इसी दिक्कत की वजह से बस शाम सुबह ही साफ़ की जाती है, ये नहीं कि कुछ भी काम करे तभी इसको साफ़ किया जाए। तो मैंने सारी ऑलमोस्ट सफाई कर ली थी और उसके बाद मैं लगा रही हूँ पोछा। तो यहाँ पर मैं सारी चीज़ों को हटा हटा कर अच्छे से पोछा लगा लेती हूँ। और जो हमने ये किचन में नीचे नीचे वॉलपेपर लगा रखा है, इस पर भी डस्ट वगैरह लग जाता है, तो मैं इसको भी क्लीन कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत मिट्टी लग जाती है या लस्सी वगैरह जब दूध बिलोते हैं तो लस्सी के निशान पड़ जाते हैं, तो उनको भी मैं पोंछ लेती हूँ। वैसे तो रेगुलर पोछा लगाती हूँ तब भी पोंछती हूँ, बट अभी डीप क्लीनिंग तो हो रही थी तो मैं सोचा कि इनको भी अच्छे से पोंछ लेती हूँ। और जो बस सारे किचन में पोछा लग गया। आज के इस वीडियो में इतना ही था। मिलते एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। तो दोस्तों कैसी लगी मेरी वीडियो ज़रूर बताना, और नेक्स्ट वीडियो भी क्लीनिंग पर ही आने वाली है, ज़रूर देखना, सपोर्ट करना। सो बस सो बस आज की इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।